नमस्कार साथियों, मैं आचार्य रमेश धस्माना आपका स्वागत करता हूं मेरे इस वीडियो चैनल जिसका नाम है jyotish drishti. आइए सप्ताह के फलादेश के विषय में चलते हैं। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वाले जातकों के लिए समय उत्तम नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इस समय थोड़ा मानसिक तनाव उनके ऊपर रहेगा, कामकाज की अधिकता रहेगी और जिसके कारणवश थोड़ा सा उनका मन व्यथित रहेगा। परंतु इस कामकाज की अधिकता में भी आगे चल कर के लाभ मिलने की संभावना है, इसलिए बड़ा सोच समझ करके काम कीजिए, लाभ प्राप्त होगा। वृष राशि वालों के लिए यह समय बड़ा उत्तम है। यदि विवाह इत्यादि का कहीं योग बनता हो तो इस समय विवाह का योग बड़ा उत्तम है। जिनका विवाह नहीं हुआ और जिनके घर के अंदर गृहस्थ भाव है तो यह समय प्रेम भाव, प्रेम प्रसंग के लिए बड़ा लाभकारी है। घर के अंदर आनंद के साथ में समय व्यतीत करें तो बड़ा फायदा होगा। करना क्या है आपने, इस समय को और आनंदित करने के लिए सफ़ेद चावल बना करके गौ माता को खिलाइए तो बड़ा लाभ प्राप्त होगा। मिथुन राशि वालों के लिए समय लाभकारी है। धन धान्य की वृद्धि होगी, कारोबार से उन्नति होगी। यदि आ, कर्मचारी हैं, कहीं नौकरी करते हैं तो नौकरी में तरक्की के भाव बनते हैं और परिवार में सुख आनंद की वृद्धि रहेगी। अब चलते हैं कर्क राशि के लिए। कर्क राशि वालों के लिए समय लाभकारी है, उत्तम है। धन धान्य की वृद्धि होती है इसमें और अनेक प्रकार से लाभ की प्राप्ति होगी। सिंह राशि वालों के लिए समय उनके प्रतिकूल नहीं चल रहा है, थोड़ा मानसिक तनाव बना रहता है, इसलिए उस मानसिक तनाव को दूर करने के लिए अपने गुरुजनों से या अपने माता-पिता से बात कीजिए, बड़ा लाभ रहेगा। बात करने से मन हल्का होता है, जिसके कारण बस आपका मन के अंदर व्यथा नहीं रहेगी। और हाँ, भगवान सूर्य नारायण की जरूर उपासना करें। कन्या राशि वालों के लिए समय बहुत उत्तम है, लाभकारी है, अनेक प्रकार से फायदा हो सकता है और करना चाहें तो ये हरा दान कर सकते हैं, जिसके द्वारा इनको और भी सुख समृद्धि प्राप्त होगी। तुला राशि वालों के लिए समय अच्छा है, कार्य की अधिकता रहेगी, इसलिए निश्चिंत होकर के अपने कार्य को करें तो बड़ा फायदा रहेगा उसमें। वृश्चिक राशि वालों के लिए समय लाभकारी है, उन्नति कारक है, धन धान्य की वृद्धि होगी और जिस कार्य में कर रहे हैं उस कार्य से तरक्की मिलने की संभावना होगी। अब चलते हैं मकर धनु राशि की ओर। धनु राशि वालों के लिए समय सामान्य है, ध्यान दीजिएगा, वाहन को बड़े सचेत चेतना से चलाएं, क्योंकि इस समय, इस सप्ताह के अंतर्गत कहीं चोट इत्यादि लगने का भय बनता है।
मकर राशि वालों के लिए समय लाभकारी है, उन्नति कारक है। किसी मित्र सगे संबंधियों से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। आपका रुका हुआ धन है वो प्राप्त होने की संभावना है। इस सप्ताह के अंतर्गत फायदा होगा। कुंभ राशि वालों के लिए समय ज़्यादा अच्छा नहीं कहा जा सकता। किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा या आपकी चुगली करने के कारण आपका मन व्यथित रहेगा, थोड़ा परेशानी कारक रहेगा, इसलिए अपने मन को स्थिर रखें, लाभ लें और सफ़ेद दान जरूर करें जिसके द्वारा मन शांत रहेगा। मीन राशि वालों के लिए चलते हैं। मीन राशि वालों के लिए समय लाभकारी है, उन्नति कारक है, हर प्रकार से शुभ रहेगा, कोई चिंता वाली बात नहीं, जिसके द्वारा आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी। इस सप्ताह का मंत्र सूत्र क्या है? यदि आप इस सप्ताह के अंतर्गत अपने मन से अपने इष्ट का ध्यान करें और उसके निमित्त कुछ फल फूल निकाल करके मंदिर में जहाँ भी आप मानते हैं, स्थापन स्थान देखते हैं, उस स्थान में दान करेंगे तो आपको शर्तीय जो है लाभ की प्राप्ति होगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। अगले सप्ताह के लिए फिर आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हाँ, मेरी एक प्रार्थना आप लोगों से है, कृपा करके मेरे इस वीडियो को पूरा सुना करें। उससे आपको लाभ ये रहेगा कि जो अंत समय में हम आपको टोटके बताते हैं या छोटे-छोटे सूत्र देते हैं, उन सूत्रों से आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।